ओम नमस्षिवाए तंत्र के रचैता भगवान शिव को मेरा नमस्कार है बहुत सी क्वैरीज आ रहे हैं कि गुरुजी जो आपने पहले मंत्र बताये थे उनको दुबारा बताईए हिंदी में बताईए अंगरीजी में पड़े नहीं जाते तो अगर आपको भी सारे मंत्र एक जगह पर चाहिए तो जाहिए सर्स्टॉपस.com पर वहाँ पर इसका एक संग्राय बना रखा है जहाँ पर आपको सारे मंत्र मिल जाएगे आपको उनकी डीटेल भी मिलेगी, हिंदी में भी मिलेंगे और उनका आडियो में भी आपको उनको सुन सकते हो तो जिनको पढ़ने में दिक्कत आती है वो सुन सकते है सर्स्टॉप्स.com पे जाईए और वहाँ पर सारे मंतर आपको मिल जाएंगे तो आज मैं आपको बताऊंगा एक ऐसा वशीकरण का अद्भुत अजूबा जो कि किसी भी स्त्री को आपके अनुकूल कर देगा ये मंतर बहुत ही कारगर है और एक बार करने पे ही किसी को भी वशीभूत कर सकता है और ये लगबग मैंने दस साल पहले दिया था और उस समय से लेकर अब तक इसके रिजल्ट बहुत अच्छा आई है मंतर है ओम भगवती भग भाग दाइनी देव तंती मम वश्यम कुरु कुरु सुआह इस मंतर का प्रयोग स्त्री को वशीभूत करने के लिए किया जाता है देव दंती के स्थान पर स्त्री का नाम लिखें इस मंत्र के द्वारा गुरुवार को सूखी नमक लेकर और इस मंत्र से 108 बार अविमंत्रत करके इच्छित स्त्री के खाने या पीरे में दे दें तो वो स्त्री सत्र प्रतिशत आप पर मुहित हो जाएगी यह रसाइन विज्ञान में आता है और नमक पर आप जब यह मंत्र अविमंत्रत करते हैं तो जन्म जन्मांतर तक वो जो भी स्त्री होगी वो आपके प्यार में व्याकुल रहेगी सिर्फ इसी जन्म नहीं साज जन्मों का यह रिष्टा होता है तो साज जन्म तक यह रिष्टा बन जियाता है इस मंत्र से और माभगवती की कृपा से जो भी स्चित्स्त्री होगी वो आपके प्यार में बावरी हो जाएगी यहां वहां सिर्फ आपको ही डूड़ते रहेगी और यह इतना सटीक मंत्र है जो कि एक ही बार में काम कर जाता है जब भी कभी वो मिले तो उसके खाने में थोड़ा सा नमक डाल दें यह मंत्र पढ़कर और फिर देखें चमतकार किस तरह से वो बावरी होकर आपके आगे अगर इसमें कोई दिक्कत आ रही हो तो मुझे कॉल करें ट्रिपल लाइन टुएट फॉर सोलह बच्चे या मुझे वाट्सअप भी कर सकते हैं सेम नमबर पर धन्यवाद